तुम्हरे गुन क्या कहा मेरे शत्गुरा जब गुर बुल ले तब भिशम होए जाए हम जैसे अपरादी अबर कोई राख है जैसे हम सत्गुर राख लिए चड़ाई तुम्ह गुर्पिता तु है गुर्माता तुम्ह गुर्बंदप मेरा सखा सखाए डंडवत बंदन अनिक बार शर्व कला सम्राथ डोलन ते राखो प्रबु नानक दे कारहत शतना तनवाफे गुर्व शाहिब जीएओ हम मूरक मुगद शर्णागती, मिल गोविंद रंगा राम राजे गोरपूरे हार पाया, हार पगत इक मंगा मेरा मान तान शब्द विगाशेया, जाप अनत तरंगा मिल शंत जना हर पाया, नानक सत संगा मेरा मान तान शब्द विगाशेया, जाप अनत तरंगा मिल शंत जना हर पाया, नानक सत संगा वाहि गुरुजी का खल्चा, वाहि गुरुजी की फत्य, चवर शतर तखद मालिक जुगह जुग अटल, साहिब सत्गुरु, श्री गुरु गरंत साहिब, सचे पात्षा माहराज जी दी अपार बख्षिश दा सदका, गुरु राम दास सचे पात्षा जी दे अम्रित बचन चंता दी विचार आप जी सर्वन का रहे हो आओ, हजूर सत्गुरु दे सानमुख बेंति है, गुरु राम दास उने पर्नवाले, सुक्यानू रास और हर्यावल परदान करनवाले टोट चुक्यानू जोडनवाले, निम्रता बैराग, सत्गुरु जी दे प्रेम विच पिजी कोई परताक देहे पार ब्राम स्वामी सत्गुरु गुरु राम दास जी महराज, आप अपने शबद दी कला वरताओ, आप विच वर्त के प्रेम पावना नाल सत्गुरु जी इस इलाही बच्चन दी गुर्मत दी रोशनी विच विचार करन दी दात बख्षो, करो किर्पा साध संगत आप जी बख्षो आसीश, प्यार अदब सेथ उचारन करो जी, सत नाम सिरी वाखे गुरु जी करो बख्षिश, फिर उचारन करो जी, सत नाम सिरी वाखे गुरु जी गुरु रामदास सत्गुरा ने, अजदे इस अम्रत बच्चन विच, प्रभु चर्ना विच जित्थे अरदास बिंती कीती खै, उथे गुर्मत दे इस अम्रत बच्चन दे अकरी अरथ ने पहला, के प्रभु प्राप्ती पूरे सत्गुरु नाल ही हो सक्दी है, इस अम्रत बच्चन दे अकरी अरथ ने पहला, हम, मुरक, मुगद, शर्नागती, रोजदी तरह पहला अकरी अरथ फिर इस दी वक्त दे अम्सार अपां वीचार करांगे, हम दा अरथ अशी और शब्द मैं मी दा अरथ बंदा है, हम मुरक, मुगद, शर्नागती, मुरक और मुगद, शब्द, गुरु गरंस है, विच बहुत वरी वर्तिया गया है, उज एदे जडे असी लफजी अरथ पढ़ने हैं, बे समझी, बे अकली, बे अकल, बेवकूफ शब्द वर्तिया जानदा है, जेसे बंदे नो कोई समझ ने, उज संपर्दा ही अरथ जदो मुरक और मुगद कीते, थोड़ा जा इनाच एक अंतर पाया, पर गल फिर भी समाना जानी, मुरक दा अरथ कीता, जेड़ा बंदा संसारी ग्यान तो हीना है, ते मुगदा अरथ कीता, जेड़ा संसारी नाउलज बहुत रखदा है, पर आत्मक ग्यान तो बिना ओ खाली है, जा आत्मक ग्यान तो खीना है, पर सिद्धी गल एदे अरथ असी अग्यानी करांगे, इदे अरथ मुर्ख दी परबाशा गुरुगरं से विच दितीख है, के मुर्खां विच्चो सब तो उपर दा मुर्ख होवे, के जेड़ा पर मेश्वर दे नामनों नहीं मांगदा, खैर, माराज किने असी मुर्ख, मुगद, तेरी शर्न विच आएंगां, हम मुर्ख मुगद शर्नागती, मिल गोबिंद रंगा, राम राजे, गोबिंदा अर्थ तर्तीदा सहारा, रंगा जिड़ा लफज आयाख है, इद अर्थ अनन्दी, कौत की, जासी वेखांगे रंगिला, रंगुला, माराज किनने एदे अर्थ हो गए, अर्थ मिल गोबिंद रंगा राम राजे, हे पार ब्रह्म परमेश्वर, असी आप जी दी मुर्ख मुगद शर्न विच आएंगां, ते तुशी सानू गोबिंद जी मिलो, एकने अर्थे किते भी मिले रहो, हे प्रभु असी आप जी दी शर्न विच आएंगां, मुर्ख हां, मुगद खां, तर्थी दे सहारे, रंगिले, कौत की, अनन्दी, चो जी, हे परमेश्वर जी तुशी सानू मिल, अगे फिर माराज किनने गुर पूरे हार पाया, गुर पूरे गुरु दी बख्ष शनाल जा, पूरे गुरु ने मेर कीती, हरी दी प्रापती होगी, हर पाया, हरी नो प्रापत कीता, हरी नो मिले, ते माराज किनने मिलके भी पगत एक मंगा, पगत दे तत्ते नो सिहारी एदा अर्थ पगती, एक पार ब्राप परमेश्वर दी, एक वै गुरु दी पगती ही, असी मंग रहे खा, खरी पालिया, गुरु ने मिला दिता, पिर फिर भी ऐसी पगती मंगने पए, अगे सत्गु अपने जीवन दा निजीत जर्बा दस रहने, मेरा मान, तन, सब्द विगासिया, जाप अनत तरंगा, एदे अर्थ यूं करिये, जाप अनत तरंगा, पाठ पावें चलो अनत प कोई ने, तरंगा दा अर्थ आप जान दियो लहरा, के ओ पार ब्रह्म परमेश्वर जेडा अनेका तरंगा वाला है, अनक तरंगा नलो ने पसारा कीता है, उस पार ब्रह्म परमेश्वर नो असी जपया, पर जपया कि में, शब्द, गुरु ने शब्द दी दा दिती, उस शब्द दी किर्पानल मेरा मन और तन, शब्द विगासिया, शब्द दे राही, शब्द दे तो वैलिश, गुरु दे उपदेश राही, महराज के ने, साड़ा मन और तन, पूरन तोर ते खेड़े विचा गया, अकीर्द महराज कें देहा, मिल संत जना हर पाया, प्रबु राम दास के ने, ओना संत जना दी संगत करके, ओना दे एकाट विचों, ओना दे खजों विचों, जा जिते ओस संत जना दी संगत के, उस संगत विच बैठके, शब्द कमाया, जीवन कमाया, ते साड़ा मानतान खेड़े विचा गया, एक है आज दे इस अमरत बचन दे, अ दी विचार जदो आपाउन करांगे ते मैं आप जी नू कल भी क्या सी ते आज भी मैं उसे गल नू रपीट करांगा पामें ए अम्रत बानी रोज आसा की वार्च कीरतनी गुर्शिक पड़ देया पर जे आप जी रोज आना इस अम्रत बचना दा पाठ करांगे ते सानू अर जी ने पहला शब्द कहा हम मूर्ख मुगद शर्नागती होन एक तोक लए कि आपा व्याख्या करने अर्थ की ते अशी मूर्ख अशी मुगद खे चोजी प्रापरमातमा आप जी दी शर्न विचाएंगा होने जड़ा लफ जदो मूर्ख और मुगद आया इदार्थ बे समझ खे जिन्नों ग्यान कोई नी पर एक पासे गुरु रामदास पहला कहा के आया सानू बचन के हर अम्रत पिन्ने लोईना कल कहरे सन सचे पात्षा हर प्रेम बानी मन मारेया गुर्मखो गुरु ग्रण सहीब चे मूर्ख शब्द अग्यानिया लई बे अकलेया ली सम समझतों की नियाली बरतियाख है पर एदे नाल नाल गुरु ग्रण सहीब दी बानी चे आत दी निमरता दा सूचक है ते ए निमरता वखावे मातर नखी ए तोर अंदर तो समर्पन होके पार ब्राम पर मेशवर जी सानू कुछ नी उंदा असी कुछ नी जान दे असी मूर खाँ असी अग्यानी खाँ असी अविचारी खाँ सानू विचारदा कोई समझ नी पता नी लगरी गुरुम को याद रखे ओ ए लफज बे समझी चने ते अर्थ करांगे मैं खरी अर्थ करद ते बे समझ मुगद अकल तो हीना पर एदे अर्थ करांगे तनु ग्रु राम अत्ति निर्मान्टा विचा के अत्ति न्मर्टा विचा के उस चोजी प्रभु अग्ये बिंती करेया कि सानू कोई समझ नहीं असी तेरी शर्ण वे चाहें क्योंकि गुरु कर दे अंदर जियों जियों किसे दा अंदर नाम नल पारदाखे रोहानियत नल पारदाखे दैवी गुना नल पारदाखे तियों तियों उन्हों सखाना नी पहिंदा गुरू परसाद वरताए उस बंदे दा अंदर देन बदेन अपने आप ही निमरता देवी चला जाना है फिर बेंगती सुने हो हालांके गुर्बाणी ने दोनों पाख रखे ये थे वखावे दी निमरता दावी जिकर कीता है ते एते साच मुच तूर अंदर तो निमरता होई जीवन दा भी जिकर कीता क्योंके निमरता शिंगार खै अबादत दा जिनना कोई निमर पाव विचो वेगा सबद दी किरपा नाल उनना उप परमातमा दी बख्ष दा पातर बनेगा पामा गुरु शाहिब ने बानीच उदारना भी दितिया एक दो सी बचन लेना है मेरी इचासी खाम मूरक मुगद शर्नाक दी ए लफ़ साथ गुरु क्यों वरदे पैया जितना निमर पाव होवेगा निमरता होवेगी ओना ओर रासनू ते तातनू जान सकेगा पर वखावे दी नहीं लोकानू दखाउन वाली निमरता होवेगे ते प्यारे हो तोर अंदर तो निमर हो जाना ए परमातमा दी किर्पाख है ए सुते सिद सबाव पैदा हो जाना है जिमें गुरु नानक साहिब जी दे असी अमरत बचन पढ़ने है इनों असी कलीर कर लिए मतलब थोड अंदर दी निर्मानता है अगे वी ऐसे बचनाउन के जिमें गुरु नानक साहिब दास एक बचन पढ़ने है ते उस विच आप आसा की वारदा है एक पासे सिमरन वाली दैवी अंदर दी निमरता है ते दूजे पासे सिमरन वाले दे शरीर दी रीज कारके इनों फिर सुन जी एक उन्दा है तोर सच्चा हकीकी जीवन दूजा है हकीकी जीवन वेक के पकांडते परपंच करना बाहर दा वखावा ओदे वरगा करना पर अंदर ओखोना ना जिमें बानीच एक महराज जिने बचन के है के ने हांस और बगला दोना दा जे तुसी अकार देखो चाह देखो टे इको पर ती तुम दाई पर साचे वे के देश दे इको जैने पर बगला कदी खंस दी रीस नहीं कर सकेगा ठीक यो रीस करन दा यतन करेगा ते कामयाब नीखोना क्योंकि उदा रंग श्वेत खे खंस दी तरह पर अंदर ता कपट खे बगले सामने दोद प खंदा मच्यानी खंदा ओं मोती चोन दाए पर हंस नू रबनिक गुण देता है ओं डूंगे पानियां विच्चो वी तर जान दाए बगला रीस कर सकता है पर ए गुण कि थो ले आएगा पानी विच्चो तरनवाला एसे नू गुरुजी ने क्या के हंसा देख तरनदिया बगां पे आया चाओ डूब मुवे बग बपडे सेर तार उपर पाउं सेर ओना देताल जमीन वाले पासे पैर उते मैं सिर वे बिंती रामच मेरी इच्चा सी आज़े के खं मूर्ख मुख शर नागती जड़ा उंजता साथ गुरु तर्ष करे खौमेच नहीं एक एक तोक कह रही है भी रोज रोख के एदी व्याख्या होर खुल के कीती जाए पर समेदे लिहाज नाल मैं बिंती करांगा गुरु शाइब ने एक पासे है वखावेदी निमरता एक पासे है तोर अंदरो सिमरंचो उपजी निमरता यह आप आप कहांगे सिमरंचो क्यों एक है के ट तानी नू शाख नू रसी बनके ओनू तक्के नल जोर नल जमीन वल चुकाना दूजा है टानी नू फाल लगे फाल रास नल पार जाए ते रस्यानल खिचन दी लोड नहीं जेडी टानी रास नाल रास दाइक फलानल पार जाएगी प्यारे हो ओन तानी आपने आपी चोक जाएगी उनू खिचन दी लोड नहीं उनू बनन दी लोड नहीं जेडा तोर अंदर नाम रास विच परपूर हो जाएगा ओस शाख उस तानी दी तरह है जेडी फाल दाइक रास दाइक फलानाल प्यारे हो अपने आप जमीन वाल चुक जान दीख है गुरु साहब दा रासे कित फाल फिके फूल बाकबके कामना आवें पात एना तुकावी सिर्फ बार दे खंकार नू खंडन कीता जिमें सिम्मल दा रोके ते शब्द गुरु जने वरतिया सार आईरा असी कठा पाट करने है सिम्मल रुक सर आईरा ए जदो संदी शेद करांगे सार आईरा सा भी जदा खै मोटा ताजा भी खै यदा पाव अर्थ है जेड़ा बंदा मोटा ताजा भी खै एं समझो श्रीर पूरा पाले है ते सिम्मल दी तरह ओपलेख का पांदाए फडन दा और रुखानियत दा पलेख का पांदाए पर अंदर ओद केवल फिकापन पर याओ याग खैर माराज किने सिम्मल रुक सरायरा अत दीरग अत मुच ओई जे आवें आशकर जाएं नरासे कित फल फिके फुल बाक बके कम नावें पात अगे माराज पिर बेरी दी उदारं दें दें के मिठत नीमी नान का पामेत लफज बेरी नी बरतें दासनिक बहुत पुरातन टीक के चेदे अर्थ बड़े सन उकेंदे सन सिम्मल उच्चा खे बेरी नीमी खे बेरी जदो बेरानल पार दी रसनल चुक जांदी के मिठत नीवी नान का गुण चेंग या तात हुन अगे फिर निमरता जदो वखावे दी आजाएं उते फिर माराज किने सब को निवे आपको ये निमरता वखावे दी पर को निवे ना कोई ताराजू तो लिया निवे सो गौरा हो ये ते फिर निमरता दैवी गुणा दी आगी फिर बेंती सुनो के पहली के वखावे दी सब को निवे आपका अपने स्वार्थरी लोग चुक देया पर को निवे ना कोई बर माराज केंदेहा जदो तराजू दे विच चीज कोई तो लिए जेडा पलडा पारी हो वेगा ना उनु थले खिचन दी लोड नहीं तराजू दा तकडी दा ओ पलडा ओ पला अपने आप तरतीवल जाएगा जेडा अंद्रो गुणा करके सची मुची पारा हो जाएगा गवरा हो जा जाएगा तरता राजू तो लिए निवैसो गौराख होए अगे महराज केंद्या अपरादी दूना निवै फिर कह देता है चुकन वाले फिर पखंडी आ गए अपरादी दूना निवै जू खंता मिरगा है जिमें मिरगदा शिकार करन दे लई एक शिकारी जमीन ते चुक पांड खे एथे जिड़े सात्गुरु ने शब्द वरते ने जी एक ज्यानियावली शब्द नी वरते असी मूर खांसी कुझ नी जान दे नहीं प्यारे हो एथे सात्गुरु तोर अंदर च समर्पनों के शब्द कह रहे है आप रोज रह रासदा पाठ कर दे जद वसी आ शब्द पढ़ने तित सरवर्ड है पहले निवासा पानी पावगतिन है किया एदिया अंतलिया तुका कदी पावना सेथ पढ़े हो नाखों जती सती नहीं पढ़े हा सत्गुरु गुरु नानक सहीव जी नाखों जती सती नहीं पढ़े हा मूरख मुगदा हा मूरख मुग तिन की शर्ना जिन तू ना ही विसरया अधी निमरता सोला साहिविच एक बचन गुरु राम दास्दा हम गरीब मसकीन प्रब तेरे हर राख राख वडवड़ा है असी गरीब खान असी मसकीन खान हे पारब्रम परमेशवर सब तो वड़े तू सानू राख लै मैं इस करके बिंती किती साथ संगत जी जदो आपां गुरु गरन सहीविच ऐसे शब्द पढ़ांगे मैं क्या एक पासे मूर्ख मुगद अर्थ साच्मुच अग्यानी बे अकला बे समझ इल्म तो खाली एक पासे मूर्ख मुगद शब्द ओथे वर्तिया गया जिड़ा अंदरो पर्या होया है जिमें गुरु रामदास देख बचनम देख पंड़त शास्त सिम्रत पढ़ेया जोगी गोर्ख गोर करेया एवी गुरु रामदास दा शब्द है जी नोधन क्या ती रागांच सची सरकार दीवानी खे और वाले दिना चर्ज करांगा जित्थे उन्नी राग गुरु नानक साइव दे ग्यारा राग साथ गुराने खोर आपने कुड़ो उचारन कीते ओथे गुरु रामदास दा शब्द की कह रहे है ये ताम अरज कीती इस मूर्ख मुग दा अर्थ एमें नी कर देना क्या गया नी नी इस मूर्ख मुग दे अर्थ वेचवी रुखानियत है जमें महर्य जिके ने पंड्ट शास्थ सिम्र्ट पढ़े मैं तहां किया भी मूर्ख मुग दे वाचे ग्यानिया लिए पंदत ने सिमरतिया पढ़िया शास्तर पढ़िया जोगी गोरक गोरक करया जोगी ने अलाख लाई गोरकनू के पकारया महराझ करें मैं मूरक हार हार जाप पढ़िया हुन मैं मूर्ख हार हार जाप पढ़या प्यारे हो जदो हार हार जाप पढ़या फिर मूर्ख ताका दी होई बानिता करिए मूर्खां सेर मूर्ख जे मनने नाही नाओ मूर्खां विच्चो वड़ा मूर्ख ओ है जड़ा नाम नहीं मानदा ते गुरू रामदास ता कहरे ने मैं मूर का हार हार जाप पड़िया इस करके मेरी बेंती है के बड़े शब्द ने ऐसे एक गुरू रामदास दा शब्द होंदा है मेरे राम ये नीच करम हर मेरे गुण बनता हर हर दयाल कर किरपा बख्ष अवग्ण सा मेरे कि गुरू रामदास दे आवग्ण है ए थे ता पाठ के नने खाम अवग्ण पर एग गुण नाही अवग्णा वाल है गुण निदान गुरू दी शर्न विचम देन मैं सिर्व अए पहली बेंती किती खाम मूरक मुग दी शर्नाग दी इस मूरक मुग दे अर्थ नाम तो हीना नाम तो तुटा रुखानिया तो खाली नहीं करने ए निमरता वाले अर्थ ने ए पामना भी डूबे होई अर्थ ने पामा के कोश्वी सानू मिलनगे अग्यानता न जुडे पर ए अग्यानता वाले नखी ए ओ ग्यान के जड़ा प्रमातमा दी दयान लखुंदा है जिमे सत्गरू दी निमरता बारे ए बचन सादे अतियास ने क्या इनू कोई चुठला आनी सकदा ते निमरता एड़ा वड़ा शस्तर खे जड़ा वड़े वड़े खंकार यानू ही चुका आदेंदा है निमरता एड़ा वड़ा गैना है बिंती करा बाबा श्री चन्दियों देया निमरता तान गुरू रामदास दी बड़ी वरी इसाखी आपने सुनी आए आके दर्शन की ते ते मन चाया पिता गुरू रामदास जी ने सनमान कीता उस्तों बाद दिवान चे बैठ गय शब्द कीरतनों या रबाबियां ने कीरतन कीता बाबा शिरी चंग मन चे फुरना उठाया भी गुरू अंगज सहिब जीन देखिया गुरू अमर दास बारे सुनिया गुरू रामदास जीनों इना ही पोच्छ देखिया सचे पादशा जीनों के आप जी दाड़ा इना लंबेरा केंगे इना क्यों बदाया खे ते महरा जुत्तर देखिया के आप जैसे मापुर खांदे चर्ण चाड़न देले इस लफज ने इना गैरा बाबा शिरी चांजीते अर्थ की असर कीता जेड़े शब्दों ना ने कह वो सुन वाले बाहर आ गए स्रोवर्दी सेवा हो रही सी ओ शब्द साड़े अतिहास विच लिखे है कि अगो शब्द क्या देख निमर्ता गुरू की शिरी चंद पह परशान निमर्ता देखी खोश हो गए पर ओ निमर्ता वखावे दी नहीं सी ओ तोर अंदरो निकली उपजी निमर्ता है देख निमर्ता गुरू की शिरी चंद पह परशान कि अंगद लीनी सेवकार उते सबीकारिया कि असी पुत्तर पुने दे मांच रह गए परतान गुरु अंगद सहीब ने खुकमी बंदा बन के साड़े पिता गुरु देवदी एनी सेवा की ती एना खुकम मन्या और खुकम मन के सेवा करके सब कुछ ले गए इस सत्रह सुने ओ देख निमरता गुरु क शिरी चंद पैपरसन अंगद लिनी सेवकर तुम्रे प्रेम अनन तुम्री महमा अदक है कहिया कहें बनाए तुम्रे सर में जो मज़ें पापी पी गतपा हैं जिड़ा आप जी दे सरोवर चिशनान करेगा साच मुछ पापियां दे पाप खंडनों गे पानी और बानी दे स शात गुरू पहली मैं अर्ज कीती जी ताँ टाइम लाया इस थे के इस मूरक मुगद अर्थ रुहानियत पको लेने ने निमरता पको लेने ने हम मूरक मुगद शरनागती मिल गोबिंद रंगा राम राजे मिल दरते तु मिल सानू गोबिंद अर्थ तर्ती दा सहारा इत ये थे प्यारे उचेते रखो, लफज बबे नल गोविंद नहीं आया, ये थे वावे नल आया है, हां मुरक मुगद शरनागती मिल गोविंद रंगा राम राजे, रंगा दा अर्थ रंगीला है, रंगा दा अर्थ चोजी है, रंगा दा अर्थ अनंदी है, हे चोजी हे अनं आज शबद पहली बरी आया पिछले दिना तु कथा कर दिया रंगा इदा अर्थ रंगीला भी कीता है कोद कहा रि ये रंगीला शब्द माराई ने बानीच बड़ी वरी वरते है रंगुला भी थे रंगीला भी जिमें ऐसी बानीच लाल रंगीले प्रीतम मन मोहन तेरे दर्शन को हम बारे ओ थे लाल रंगीले क्या है एदा मतलब कौत करनवाला क्योंके इस लफज दे अर्थ जरूरी ने करने आजए रंगीला क्यों क्या ए रंगीन शब्द परे थे रंगीला आम तवरते सी बंदेली वरते हैं बंदा बड़ा रंगीला है पर प्यारी वे थे गुरू जी ने जड़ रंगा शब्द परे दे अर्थ रंगीला हून गे कोत करनवाला चोज करनवाला केड़े केड़े चोज करदाओ में थोड़े जबानी चोर्ज करांगे ओदे चोजाँ दा कोई अंत नहीं मारा ची केड़े रंगीला परमात्मा बाबा चोजीया ओँ अनंदिया ओँ मौजीया ओँ कवत करनवाला ऐसी मुर्ग तेरी शर्न भी चाहएं सानू मिल असी तेनू मिलनों वास्ते आँ तो माराज जी ने शब्द वर्तिया लाल रंगीले प्रीतम मनमुन तेरे दर्शन को हम बारे माराज जा एक बचन हो रहों दाख है जन नानक कंत रंगीला पाया फिर दुख न लाग आए माराज कि ने आप पे बहुबद रंगला सखिये मेरा लाल बड़े शब्द आउनगे आप जद पड़ोगे जिते रंगीला क्या कौत करनवाडा के में क्योंके नूँ शरातों मुक्तों के अर्थ करने पेंगे जैसी एक कीजिए एक किमे हो सकता है नहीं एक बचन होंदा है मारे दा चोजी चोज करनवाडा जेड़े साड़े समझ नहीं पहरे कौत करनवाडा इनू समझन लिए एक पाई ना अंदलाल साहिब दी दूसरी गजल दा एक शेर है गाहे सूफी गाहे जाहद गहे कलंदर मे शबद रंग खाए मुक्तलिफ दार्द बुते आयारे मा इस इस शेर राई अर्थ हुंदे ने ओर रंगी लाकि मेंख है हुन देखो पाई सेवदाए असी परमान वजो लिया गाहे सूफी गाहे दर्थे कदी ए रंगले सजना ए कौत किया जदो में सर्ब वे आपकता विचे तेरिया चल कहां देखना मा किते तू सूफी बढ़न के शरा तो मुक्त बइठा है क्योंके सूफी यां दा सिलसला बहुत वड़ा है पर उते शब्द बड़ते है किते तू सूफी है किते बड़ा वड़ा शराई है किते तू मस्ताना कल अंदर बढ़न के मस्त बढ़न के तू अपना नची जा रहे है पैराच कुंगरिव बनी बई ठाक है ओ शलिये सजना देखो माहिसाब शवद किड़ा वर दे गाहे सूफी मैं एद अर्थ कर रहे हैं मिल गोविंद रंगा राम राजी रंगीला गाहे सूफी गाहे जाहद जाहदा अर्थ शरी करम कांडी गाहे सूफी गाहे जाहद गाहे कलंदर मेशवद रंग हाए मुक्तलिफ तेरे वकरे वकरे रंगने उ सजना ये तेरी रंगने किते नाचना है किते हासना किते खेडना किते कर्मकांड करना मैं ताँ बेंती किती रंगीला लफज बड़े कमालदा कहे कौट की या चोजीख मैं दसमदी बानी चुवे के सबंदी अर्ज करनी आज गाहे सूफी गाहे जाहिद गाहे कलंदर मेशबद रंग हाए मुक्तलिफ दार्द द्राकदा तू दार्द बुते आयारमा बुत मूरत केंदे ओ आयारमा ओ चलिये सजन तू छालना पे हैं किते सूभी बनने किते कर्मकांडी बनने किते मस्ताना बनने ते नो गुरू गोबिन सिंग जी एक बचन कर देया काउं गीत के गवया काउं बेन के बजया काउं रित के नचया काउं नर के अकार हो ए खैर अंगी ला सद्गरू गोबिल सिंग जी दा ए बचन अकाल उस्तादी बानी चिखे फिर सुने हो पांदे ताख है महारजी किदने तू रंगी लिया करना की पें काहूं गीत के गवईया किते गीत गाई जा रहे है काहूं बेन के बजईया किते बंसरिया किते तू साज बज़ाई जा रहे है काहूं रित के निचया किते तू नाच करना पे पंगड़े पानना प्यांखे, काहूं फिर बेंती है, मैं तानों रमज क्या सी, भी एदे अर्थ, शरा तो उपर उठ के सुने हो, उन्हें एथे सेख रहत मर्यादा चोके ना किते अर्थ करला प्यों पंगड़ा पाना गल्थ, मैं तानों बेंती करांगा, मैं जदो सर्ब व गुरू सहीब करेंदे, आपको गुरू गोषन सहीब, मार forehead के ना, चोजी मैरे प्यारे चोजी मेरे गोविंदा खरप्रभ मेरा चोजी जी ओ आपे कानू पाएंदा मेरे गोविंदा आपे गोपी खोजी जी ओ गल गुर गोविंदा सिंग कर रहे हैं शब्द फिर सुने ओ काहूं गीत के गवईया काहूं बेन के बजईया काहूं रित के नरिया काहूं नर के अकार को किते गा रहे हैं किते साज बजा रहे हैं किते नरित कर रहे हैं ते किते हैं ताकत वड़ा योदा बन के मदान भी जूजना है अगे केंदिया काहूं बेदबानी किते ता रबी ग्यान दे अक्खर बान के वरतना है गरंथा मिच रुहानियत दे ग्यान ही लिखिया पे है काहूं कोक की कहानी किते सच एवे तू रती शास्तर दे रूब चुई वरतना पे है ए लफज सूजवान मेरे समझ जानगे काहूं बेद बानी काहूं को की कहानी काहूं राजा काहूं रानी काहूं नार के परकार हो अगे फिर केंद है काहूं बेन के बजईया किते बंसरी बजा रहे हैं काहूं तेन के चरईया किते गामा चारना पे हैं गुवाला बन के काहूं लाखन लवया किते मक्षन चुरो चुरी करके कलंकल वा रहा हैं फिर बेंती सुनियों काहूं बेन के बज़या काहूं तेन के चरया काहूं लाखन लवया काहूं सुंदर कमार हो अखीरते साधे मन चावेगा पर यह एक ही गल कार दोती मारे ने अखीरते केंदे हैं ल दर्दों की निरंगार हो, इस दोकनों फिर सुने हो, समझ पैजाएगी, कि सुदता की सान हो, नाचनामी है, हासना मी है, घौनामी है, सारिया थामाते तूमें, पर वाह हो मेरे चोजिया, तू ए ना पवित्तर है, तेरे उते कोई लेव शेपी नी, शुदता की सान हो, कि संत परमात्मा, तेरे ते कोई दोख ने। पूर्ख मुग्र देर्थ में रुहानी किते अग्यानता नहीं किते गुर पूरे गुर्देरारे स्यारी गुरू ने पूरे सत गुरू ने से देर्थ करी हार पाया पूरे गुरू दी किर्पानल खरीनु पाया ते महराज किन ने खार पगत एक मंगा पूरे गुरू दी किर् खरीदे कुलों एक प्रिमा पगती दी दात मंगने अतान गुरू रामदास कहीं दे आप सब नू पता है के शिरी गुरू गरंट सहब दी बानी विच गुरू दी बड़ी वड़ी था है क्योंके थे अज आया गुर पूरे खरपा है पूरे गुरू दी किरपा नाल सत्गुरू दी मेर दे नाल क्योंके गुर्मत अंसार सो दर ते ओई पहुंचेगा जिड़ा गुरू दर तो लंगेगा ए बुआ पहला गुरू दर हुंदा है सो दर बाद चौने है शौ दर्थे ओ पहुँचेगा जिड़ाग गुरु दर्थे जायेगा गुरु दवारे तो बिना खरी का दवारा के में लब जाएगा सत्गु केंदे आप पूरे गुरु तो बिना नेखी एथे मैं वार्वार ने गल करांगा अज मैं अर्ज करढ़ंगा ये थे पूरे गुरू दा अर्थ तान गुरू नानक सहब दी जोद पूरे गुरू दा अर्थ गुरू गुरन सहब दे विच आया रबी ग्यान शबद उन्ज वैसे जदो असी बानीच अगे उन्ज शबद दी गल चलेगी मैं आजी ये बिंती करके जानी के पूरा गुरू ग्रंस है वार वार इको गल कुकद है के इनसान नू परवात्मा दी प्राप्ति सत्गुरू पर साथ तो बिना नहीं होनी जिमें आपा सारी बाणीच एको अंकार सत्गुर पर साथ शबद पढ़नें जहां गुरू पर साथ शब्द पढ़ने है गुरू दी किर्पा तो बिणाने ताइं आसा की वार वेची गुरू जी ने क्या पहली पौडी नल जड़े तिन शलोक ने न ओ पूरे गुरू नल सबंदत ने उस विच मैं असिर शलोक पढ़ देंगा क्योंकि गुरू पूरे हर पाया जेड़े इनसाने केंदे है भी विचार नल पा सकने है ये भी एक सवाले जदो विचार कर ली हुन गुरू दी लोड की खै विचार उन सार बंदे दा जीवन बंदा है कोई शक ने पर विचार दे नले गल याद रखको बंदे दा सुभाई दे जीवन नो बंदा है जी ओजा सुभाई विचार पर वहाँ पांदा है पर गुरू कर अंदर जा साथ गुरू दे करदा जेड़ा ए विदान खै ए दे मुतावख ठीक है आप मां करेंगे सी विचार करके सानू की लोड गुरू दी असी था अपने आप बंदगी कर लिया अपने आप सेवा ते मैं पाठ करां ते एक दिन माराई दी तो काई मानमुक पगत करें बिन साथगुर बिन साथगुर पगत ना होई राम ए साथगुरां दी गुरू रन से विच तो कै कि दिन मानमुक बंदे आप उद्रापन करके एक हैंदे जी पगती करनी चांदे या गुरू दी लोड नहीं पर महराज कहेंदे या साथ गुरू तो बिना पगती नहीं क्योंकि उदाकार्ण है गे इसानो इस रहत चनियसी रह सकते जे माराज इस तरह ना कहेंदे इस तरह कहेंदे सारी दुनिया सिक बढ़ियो नीसी याद रखे ओ प्यारे ओ जिन्नी मरजी खुल दे ले ओ वोटा करके ता राजनिती खेड़ी जासके दिये सिक ता केवल ओ बनेगा जिड़ा तोर अंतर आत्मे गुरूनु समर्पदक है कैनो ता बहुत कुछ कह सकेने मिनु याद एक वरी डॉक्टर नेकी साथ ने कोट की ता किनने किसे पुछया सी शायद सेंट पालतों कि इस दुनिया चे असाईया दी गिंती किन्नीक है किन्नेक असाईय ने किन्ने उना ने उना उत्तर पत भज़ाल सी मैं अरज करांगा गिंती करके जिन्नामर्जी कही जो एने कोड़ सिक ने अने प्यारे हो गुरू गरं सहब पोचके देखो मैं नेगटिव नी कह रह यहा गुरू गरं सहब केंदा सिक वो है सो सिक सकाबंद पखाए पाई जे गुर के पाणे विचावैं अपन शलोक ने गुरू ना सबंदत पहला गुरू दी अजमत दा जिकर खे दूजे विच बंदे नू समझाया है के गुरू तो बिणा अंदर नहीं समझ पहनी ते तीसरा क्या जिन्या मर्जी विचारां दी चलाकी वर्तले बोद कतलते लफ़ तेरे कुल बड़े खोन गे पर रब दे दरते सविकार तांख है जिक गुरू पर साद है तेन सलोक पहली पौडी नले पहला बचन कहे बल खारी गुर आपने दो खारी सदवार जिन मानसते देवते किये करतना लागी वार एशब्द गुरू नानक सब्दा सलोक है कि मैं आपने गुरू तो कुर्बान जाना ए बलहारी गुर आपने दो खारी सदवार जिन मानसते देवते किये करतना लागी वार दूसरा बचन कहें के जे सो चंदा उगवें सूर चड़े हजार बार मुकी जिन्ना मर्जी चानन हो जाए महराज के इंदिन नहीं गुरू तो बिना अंदर दाह नेरा नके जे सो चंदा उगवें सूर चड़े हजार एते चानन होंदियां गुर्बिन कोर अंदाहर तीसरा बचन महराज जी ने क्या नानक गुरू ना चेतनी पूरे गुरू तो बिना नहीं नानक गुरू ना चेतनी मन अपने सुचेत जेड़ा अपने मन भी चलाकी वर दे तर्क जा अपने बो ग्यान वगे रखता है महराज जी नानक गुरू ना चेतनी मन अपने सुचेत अंदर चलाकने ते छुट्टे तेल बवार जो ओना दी खालत उस छुट्टर तेल दी तरह बवार तेल दी तरह हैं के जिदे अंदर सिर्व राख परी गई है उदे अंदर दाना नी पक सक्या चुट्टे तेल बवार जो सुचेत खेत अंदर चुट्टे तेल बवार जो सुचेत अंदर चुट्टे आं को नानक सौना फलियां फुलियां बपडे पीतन विच सुबा इते गुरु जी कह रहा है के पूरे साथ गुरु ने मेर की ती पूरे गुरु दी किरपा नल ए मिल गया खरी मिलिया गुर पूरा है खार पाया मारज किने खरी गुरु दी किरपा नल मिलिया ते अगे फिर शब्द वर देया खार पगत एक मंगा यही परकरन काल दे सलोक भी चलना है मैं ताँ यह दे अर्थ थोड़ी जाए संकेब कार जाते के प्रबू असी फिर भी तेरे तो खरीजी पगती मांगने पाया तेरे तो सिमर्ण मांगने पाया सानू पगती ही देओ अगे फिर गुरू जी कें देया मेरा मान तन शब्द विगासिया तन गुरू रामदास कि देने मेरा मान और तन शब्द भी ददेनों से आरी है शब्द राही जाए शब्द किर्पा ना विगासिया दर थे खेड़े विचा गया साड़ा मान और तन शब्द राही खेड़े विचा गया मुर्जाया नहीं मेरा मांतन शब्द विगासिया ते ये शब्दने की किरपा कीती जाप अन्त तरंगा जाप दर्थे जाप के अनंत में अर्थ उचारन अंती कीता है पर अर्थ करांगा अनंत जिदा कोई अंत नी पासकदा तरंगादा अर्थे लेरां वेवस किनने ओ अन्यकां लेरां वाला जिदा पारब्रम पर मेश्वर्ख है ओनू जापके पर जपया के में शबदे नाल जपया के में गुरू दे बच्चन दे नाल चलो एते लफ़ शबदा है थोड़ी जी एदी विचार करनी बांदी है क्योंके सारे गुर्षिक असी सारे के नियसाड़ा शबद गुरू है बाणी गुरू है बचन गुरू है प्यारे हो जड़ा शबदे ना एदा आज तक किसे ने पेद नहीं पाया शबद असगाख है गुरू गुरू गुर्ण सही विचे शबद कई अर्थां विचाए थोड़ी जी सिर्वापनों बिंती करांगा एक शबद ता ग्रैमर दे रूँ व्याकरन दे रूँ विचे अक्रां दे जोड़नों आपा के निया शबद गुरू गुर्ण सही जीड़ा ए लफज शबद वरते है अर्ज किती है बहु अर्थां विचे है उन्ज अशी ए सारे मैं मी कता कर दिया कही न कि गुरू राम दास दे एने शबद ने गुरू नानक सही दे एने शबद ने परदास ने एक वरी बिनती किती सी पूरे गुरू गुररं सहब उच शिर्फ तिन वरी ये थे मैं हॉमेजनी शबद कह रहा जी जिनी कुदाते समी दिती पूरे गुरू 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 ई जीड़िंग दे ता अरते आंगवाला सुरूब है दूसरी वरी आया है 990 आंगते ते तीसरी वरी आया है 1105 आंगते सिर्फ तेनवरी सरलेखा है मैं थोड़ी जेदे सबंदी कहे के भी शबद किस किस अर्थ चाहे है वो प्यारे हो जदो अक्कर नेशन शब्द उदोवी सी जदो बोलन वाले व्याकरन वाले पाननी रीशी वर्गे नेशन पननी वर्गे उदोवी शब्द सी ते जिद दन सब कुछी खत्म हो जाएगा शब्द फिर भी रहेगा क्योंके जिमेक असी के नहीं जुगो जुग अटाल गुरू गुर्ण सेब एच बड़ा ढूंगा शब्द पाता क्योंके शब्द कदी भी खत्म ने कुंदा टांचा खत्म हो जाएगा अक्र खत्म हो जाएगा जिरे शब्द जानकारने मेरी बेंती समझेंगे शब्द उदोवी सी जदो कोई पाशा कोई लवज ए छड़ो जी जदो इनसान नाम दी चीजी नहीं शब्द उदोवी सोन समाद लगाए दा सी पर तेनवरी गुरु गरंस हैब शब्द सर लेखा है मैं अर्ज किती पहली बरी आया है नौसो नानुमे आंगते नाइन एट नाइन ओते गए हजूर ने फरमाया सलोक है साजन तेरे चर्ण की होई इस सलोक तो बाद अंदे सरलेक ससा बबात दददा सबद चलो शी शब्द कहरें हमें पहली वरी सरलेक होते आये जी सिरी राग आया है गौडे माज आया है गौडी आया सारे राग वरते पर सूझवान हूँ पत है सरलेक नहीं आया किते सबद शबद ओथे आया है के ओथे ओंदा है सबद पिछो राती सदड़ा नाम खसम काले खेमे शतर सराइचे दिसन रात पीडे पहली वरी हैडिंग है दूजी वरी ओंदा है 990 आंगते ओखै के सबद ओखै सकी सहेली गर्ब गहेली सुन शै की एक बार सुहेली दूजी वरी हैडि जी तीसरी वियुम्दा है कभीर का शबद ओव मारूराग विच आया है उत्थे जाहे डिंगा आया है ओजी शबद मैं बेंती थोड़ी जी करांगा किस किस अर्थां जी गुरुगरंस सहे बचाया है एक ताँ शबद आया है खोकम दे रूब विच एक शबद आया है ब्र ब्रहम ही वर्त रिया है ओ अक्री शबद नहीं हो दे अर्थ सब इक को शबद वर्त दा जो करेश होई दूसरा हुकम रूब चाया है उत्पत पर लो शबदे होवै शबदे ही फिर उपत होवै शबद नल उत्पती शब्दे नाल विस्तार शब्दनल फिरलींता एते हुकम है जदो आप हाँ पाठ करने है सिक्को शब्द प्यारयो जन्मर्न की टेक एते शब्द अर्थे गुरू की बानी अबानी जदो अशी पाठ करने है जोग सब्दंग ज्यान सब्दंग बेद सब्दंग ब्रह्मन है ए एते शब्द अर्थे तरम जदो असी पाठ करने खां के कडियाई सब्द सती तक साल एते शब्द अर्थे क्रेक्टर एते शब्द अर्थे जीवन गुर्मखो जदो असी ये पाठ करने आ के अंद्रो जिनका मोत उटा तिनका सब्द सचे सवारिया तिनका सब्द सचे सवारि ओते शब्दा अर्थे बोल जदोसी पाठ करने आनहता शब्द वाजंत पेरी ओते शब्दा अर्थे अनधनाद अनतुनी यह मैं सिर्व थोड़े थोड़े बिंती की थी एक मैं अर्ज करांगा जे किसे ने गुरु शब्द बारे सारे तर मच शब्दी की थाँ खे डीटेल नल पढ़ना खे चिलाना कर गया डॉक्टर गुलजार सिंग जी कंग उना दी कताब सी जड़ी मैं तकरीबन दो तेनवरी उदा तेनकवरी पाठ कीता है जो दा निट के उदा नाम है शब्द दा संकल्प तेनसो सबा तेनसो पनने दी मेरा क्याले ओ कताब है उस विचो दास देया शब्द केस के शिरूविच भरतदा है मैं आपनों बिंती करांगा एनों अउखाना जाने हो क्योंके जिनों शब्द गुरू कहिने पैया जदो अगला स्वाल करदा भी द्रिष्ट मान वे इतना सब कुछ बिंसे जाने शरीरी भी बन सेगा जेस जीवने जपया ओवे बिंसेगी पर आपां ता कहने है गुरू लोग पर लोग भी जान दे ना प्यारे ओ अखरी शबद एसू किसे दुजे आनमत नलमत जोड़ो एक गुरू गरंसेव दा खजाने है जड़ी साधी लडाई करके गुरू डाम वाले खेचके ले गए ते उन जदो ओ लोग शबदी गल कर द आपां तेक दुजे दी निंदिया राजिके करनी असी तक करंट मसलियां उतेक दुजे दी पाग भड़नी मैं गुसेच नहीं कह रहे है पर गुरू गरंसेव दा खजानने है खोन अगली काल जड़ा इस शबद खेए मारा राज किनने में शबद जपिया तुसी जब जी स दा पाठ कर देूँ इस शबद किस किस रूप वर्द है रुखानी शबद मारा एदा एक बचन खेए कि गुर्मुख नादंग गुर्मुख वेदंग गुर्मुख रया समाई दा पाठ मैं गुर्मुख ही कर रहा हूं यह पजबी पौड़ी यह न थापिया ना जाय कीता ना होए, आप पे आप निरंजन सोय, इishna थे मैं अर्थ पड़े या आम टीका कारा गुरमखाई कीते हैं, गुरू दे सानमख, गुरू जी नाद कही गुरू जी वेद कही, गुरू रहा समाई यह अर्थ साव ने कीते हैं, क्योंके गुर इसर, गुर गुरक बर्मा, गुर पारबती माई क्या एदे अर्थ जिस कताब दा मैं जिकर कीता है जिदो ओना कीते हो ना डिटेल ना ले एदे एक चैप्टर लिखे उस विचो कहें दे या कि गुर्मक दा अर्थ परमेश्वर कीता पारब्रम सुन वे इस अर्थ नू गुर्मक नादं शब्द तुनातं के रूबे चुभी गुँजदा है केड़ा बंदा हो जिदे विचे तुनी नहीं गुँज़री गुरू जी कहें दे या काटकट वाज़ा है नाद ये नादे रूबे सारे ये नाद शब्द सुन के जोगियां पिछे ना बैजी के गुर्मक नादं कोई ऐसा अंथानी जित्थे नाद नहीं गुँज़री आ काटकट वाज़ा है नाद के पर सुनाई तानी देंदा क्यों के बार दा रूबला एना अंदर पे है लोकी के दिया साउंड दा पुलूशन बार बढ़ा है मैं के नो प्यारे हो साउंड दा पुलूशन जदो बार हो बांद हो जाए अंदर मान एना को नाद गुज़ देया अंदर भी साउंड दा पुलूशन है चंगियां मन्देपुर ने सारे साउंडी देंदे हैं बाणी पड़ते हैं हजूर ने क्या गुर्मक नादंग ओ शब्द नाद रूप ओके वरत रहा है गुर्मक वेदंग ये थे वेदा अर्थ रिग जुजर शाम अथर बन्नी गुर्मक नाद रूप ओके वरत रहा है ते जिन्ना ने उस अगमी नाद नू अपने अंदर सुने है उना मानवता दी पलाई वास्ते अक्रां दे रूप इच वेद दे रूप इच वेदार्थ गुर्बानी फिर ते सुने वेदार्थ ग्यान मा कीता है यह थे ओ ग्यान रूप शब्द पैदा होया जिन्नों आप सारे कहरें बानी गुरू गुरू खै बानी गुर्मक नादंग प्रबु नाद रूप ओके वरत रहा है शब्द दूसरा सरूप एदा अक्र रूप ओके वरत रहा है ते गुर्मक रहा समाई तीसरा सच एवे के शब्द सर्ब व्यापक अद्रिष्ट रूप ओके विबरत रहा है महराज केंदेया उस शब्दनों समझन ली अक्री शब्द जुड़ना पएगा अक्री शब्द जपना पएगा इस शब्दनल तेरी उस शब्दनल कनेक्शन बनेगा वाज सब्द गुरू ने बख्षिक की ता महराज कनदेया कि मेरे साथ गुरू ने शब्द दिता तेहाजूर ने फरमाया कि मेरा मनतन शब्द भी गहा सेया शब्द मेरे मनतन खेडे पैदा करदा पे teacher ते गुरू जी कनदेया जप अनत तरंगा उन्हों जापके फिर अगली गाल सत्गुरु केंदेया मिल संत जना हार पाया एशबत इस हरी दी प्रापती तेनी चर गल्लाँ हो चुकी आने इस इस बचन जी पहला ओदी शर्न मंगी फिर क्या पूरे गुरु ने मला देता तीसरी गल की ती शब्द ने खेडा लिया दिता ते चौती गल के अरदित जी मिल संत जना हार पाया इस सारा सिदान दे दिता गुरुमत दा इस अमरत बचन विच महराज गेंदेया के शब्द खेडा देंदे इक लियानी गल के उरी बांदी जेडे आपने तो ने खानियत दे तोरते अगे ने उना दी संगत करके मिल संत जना एति सबठी का काराने संत जन बहुँ वच्नर्थ कीता है के रब दे शब्द नू कमान वाले संत जना नू मिलके पर किमे मिलके? महराज केंदे ने नानक सात संगा उना दी संगत विच बैठके मिल संत जना कर पाया नान के साथ संगा संत जना दी संगत पर ए नहीं उते शबद दी गल की थी गुरू दी गल की थी ते गुरू ए गल कहीं देया के पाई अगमी शबद बानी रूपो के वर्द है तू गुरू तो दात ले प्रत्म रहत जे जान खंडे की पौल शक है सत्गुरू तो अमरदी दात ले फिर करशबदी कमाई एक उधारन में समापती ते मिल संत जनाहर पाया प्रिंसिपल गंगा सिंग उनाने में एक वरी जिकर की ता सी अपनी लिखत वे चेक जगा लिख है मेरकुल प्रूफ है इस चीज़ दा कि ओ किनने सी शिमले गए ते बाबा अतर सिंग मस्तू आने वाले ओ ना दे नालसं संगत संगी होर भी संग कि ओ थे दिवान सी ते मैं कथा कर रही है सांग ते कथा कर दे हैं चैप्टर चाल पे हा अनहद नाद दा जिम्हें मैं आज परमान दाई गया शबद दा बानी दा ओ आए ओ गुरू सहब दी ताबिया साज गय ते नेतर बंद करके उस सुनी जान मेरे मांच निकी निकी खौमेवी पुंगरे भी एड़े वड़े कमाई वाले सुन रहे है गाल मुक दी के ने मैं सुनेया उना दा चेरा पखेया सुनके दूजे दिनों ना क्या भी सारी संगती कठी हो के न अपने लंगर दी सेवा थी करांगे जेडी में भारवारी कहीं न दूजे दिन के ने मेहमी चला गया मानने क्या चलो के ने मेनों अपने कोल बुला ला कहां लगे भी प्रफैसर सानु दो प्रफैसर सानु मेरे कोला जो ये जे किसे पढ़ना वे छोटी जी कताब बलवंत सिंग कोठा गुरू दी अबनंदन ग्रंत वो दे विच है ओ के ने सानु कोल बुलाया थे के ने प्रफैसर साब जेडी काल तुसी कथा कीती कमाल कार दती के ने अगली गालो ना मिनू कल्यानो कही ते गंगा सिंग कहीं दा जो चले गया श्रीडिक ताउरते ते के ने मैं साच कहीं ना मिनू कल्यानो क्या जो कोई तुसी काल बोले सची उनू सुने या उनू माने या कि ने पहला मेरे मान चाया मैं गलानल कुमा दियां फिर अंदरो अवाज आई ओ गंगा से यां अज जी रब ने मौका दिता है किसे नाम रसी ये दी संगर्दा क्यों तू कुमाना है गलानल के दिने में हत जूड के क्या जी नहीं मैं सिर पढ़ के बोल लियां हस के कहल कि चल गंगा से केंदा मैंनो ओ शू कदी पोल दी नी साथ संगर दी उना दे नेतर बंद सन मैं टिक टिकी लाके जी मैं चकोर चंदरमा नो देख दी देखी गया केंदा सच मुछ चेरा लाल पक्या एक हौका जा ठंडा लिया अक्खा चो पानी निकलिया ते मेरी माँ पकड के के देने परफेसर सहब जी इसनू चलेई जा सकते नू यादा बोलेया ने जा सकता मैं आपनो बेंती करां गुर्म खो गलाता मैं भी कारदतिया पर जेड़ा आँ अब आसका है जाप अन तरंगा अनेका लेरा उठनिया रुन चुन कार पैदा खोना तान गुरू राम दास के देया ए ओधी मेर नाल खै ए संत जना दी संगत करके मिल संत जना हर पाया नानक सात संगा उस सात संगत विच्छों इनिया को बेंतिया परवान करेऊ सबजेक्ट ता कलनू इदे नाल मिल देई है के दीन देयाल सुन बेंती हर प्रभार राया राम राजे हो मांगू शर्न ह नाम की हर हर मुख पाया एकलनू विचारांगे जी वाहि गुरुजी का खाल साथ वाहि गुरुजी की फ़त